नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल stocks education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपको छोटी से छोटी वीडियो प्रोवाइड करूं जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको सेलेक्टेड करके दे सकूं, जिससे आपका भी टाइम बचे और आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गेन कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का हमारा कौन सा स्टॉक है। Vaibhav Global limited. अगर इस कंपनी की बात करें तो यह कंपनी लगातार गिरता ही चला जा रहा है, यानी कि इस कंपनी के लिए सपोर्ट और रजिस्टेंस दोनों काफ़ी अच्छे से काम कर रहे हैं, क्योंकि एक लेवल जाने के बाद यह कंपनी उससे नीचे नहीं जाता और ऊपर जाने के बाद उस लेवल को तोड़ के ऊपर नहीं जा पा रहा है। तो जो लोग इस कंपनी को बाई करके रख चुके हैं उन्हें क्या करना चाहिए और जो लोग बाई करने की सोच रहे हैं उन्हें क्या करना चाहिए, चाहे वो लॉन्ग टर्म के लिए हो चाहे वो शॉर्ट टर्म के लिए हो, कंप्लीट डिटेल की बात करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस न करें। आप देखेंगे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यह कंपनी क्लोज हुआ है तीन सौ अठारह रुपये पर, जबकि इसमें साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा की गिरावट भी आपको देखने को मिला है। अगर इस कंपनी के 52 वीक हाई और लो की बात करें तो इसने अपना लो बनाया था तीन सौ पचास रुपये का, और वहीं अगर इसके हाई की बात करते हैं तो एक हज़ार पचास रुपये का आपको डिटेल देखने को मिल जाएगा। अगर इस कंपनी के लास्ट ट्रेडिंग सेशन में डिलीवरी की बात करें तो आप देखेंगे 75% से ज़्यादा की डिलीवरी उठाई गई है, यानी कि इस शेयर को लेकर लोग लॉन्ग टर्म का अपना पर्पज बनाना स्टार्ट कर चुके हैं, हर गिरावट में बाई कर रहे हैं। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों, इस कंपनी के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट की बात कर लेते हैं, यानी कि पिछले चार सालों से इस कंपनी के रेवेन्यू और कंपनी के प्रॉफिट ग्रोथ की बात कर लेते हैं। तो आप देखेंगे इस कंपनी का जो रेवेन्यू है वो हर साल लगातार तेजी के साथ ग्रो कर रहा है, जबकि अगर प्रॉफिट की बात करते हैं तो प्रॉफिट में भी कोई कमी आपको देखने को नहीं मिलेगी, वो भी काफी तेजी के साथ ग्रो करता ही चला जा रहा है। तो मेरे ख्याल से ऐसे शेयर्स को बाई करके चला जा सकता है, क्योंकि ये एक मल्टी बैगर शेयर है और अभी काफी कम प्राइस पे भी मिल रहा है, तो आप जितना चाहे तो बाई करके लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल। दोस्तों, अगर इस कंपनी के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें, यहां से आपको समझ में आएगा कि रिटेल निवेशक हमेशा लॉस क्यों करते हैं। आप देखेंगे इस कंपनी में आपको जो प्रमोटर्स होल्डिंग देखने को मिलेगा वो अट्ठावन दशमलव सोलह परसेंट का डिटेल देखने को मिल जाएगा, जबकि अगर एफ I Is की बात करें तो ग्यारह दशमलव चौवन परसेंट का डिटेल आपको देखने को मिलेगा, जो कि सितंबर दो हज़ार अठारह में आठ दशमलव बयासी परसेंट का हुआ करता था। अगर वहीं बात करें डी I Is की तो आप देखेंगे डी I Is की जो होल्डिंग हुआ करती थी वो बारह दशमलव छप्पन परसेंट का हुआ करता था, लेकिन करंट की बात करें तो आप देखेंगे करंट में अठारह दशमलव इक्यावन परसेंट, यानी कि दोनों अपनी होल्डिंग बढ़ाते हुए नजर आए हैं। जबकि अगर पब्लिक की बात करें तो देखेंगे पब्लिक अपनी होल्डिंग कम करती हुई नजर आई है, जो कि तेरह दशमलव चौबीस परसेंट का हुआ करता था, इस टाइम करंट में बचा हुआ है ग्यारह दशमलव बहत्तर परसेंट, यानी कि जो सभी अपना माल बढ़ा रहे हैं तो पब्लिक अपनी माल कम कर रही है। तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि जो लोग अभी सस्ते में माल खरीदेंगे वो जाके आगे चल के महंगे में बेचेंगे, और जो लोग अभी बेच रहे हैं वो आगे चल के महंगे में खरीदेंगे। दोस्तों एक बार जब यही शेयर चार हज़ार रुपये पाँच हज़ार रुपये क्रॉस कर जाएगा तो सारे पब्लिक खरीदना स्टार्ट कर देंगे, लेकिन उसके बाद काफ़ी ज़्यादा ऊपर प्राइस में खरीदने से अच्छा है कि आप नीचे करंट प्राइस पे अगर बाई करते हैं तो ये शेयर आपको काफ़ी ऊपर तक खुद ही लेकर जा सकता है। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल। दोस्तों अगर इस कंपनी के लॉन्ग टर्म के चार्ट की बात करें, यानी कि दो से लेकर अभी तक के चार्ट की बात करें तो आप देखेंगे लगातार आपको काफ़ी ऊपर ही जाता हुआ नजर आ जाएगा। हालांकि इस लेवल पे थोड़ा सा कंसोलिडेट या फिर थोड़ा सा करेक्शन भी देखने को मिला है, तो यही तो मौका है इस कंपनी को बाई करने का। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों आप देखेंगे 2010 में इसकी जो प्राइस हुआ करती थी वो लगभग छह रुपए के आसपास हुआ करता था और वही छह रुपए वाला शेयर आज सात सौ रुपए के पहुंच चुका है। तो 11 साल में लगभग आपको हर साल यह शेयर 100% का रिटर्न देकर आगे बढ़ता ही चला जा रहा है। तो मेरे ख्याल से ऐसे स्टॉक को बाई करके लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। अगर वहीं शॉर्ट टर्म के चार्ट की बात करें तो शॉर्ट टर्म में कुछ खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला है इस शेयर में। आप देखेंगे अगर इसके रजिस्टेंस की बात करते हैं तो आपको आठ सौ रुपये के पास रजिस्टेंस देखने को मिलेगा। डाउन साइड में अगर सपोर्ट की बात करते हैं तो आप देखेंगे छह सौ पंचानवे रुपये के पास सपोर्ट देखने को मिलेगा, यानी कि डाउन जब यह कंपनी जाता है तो यहाँ सपोर्ट ले रहा है। अगर अप की बात करें तो यहाँ पर रजिस्टेंस फेस कर रहा है। इसी रेंज में पिछले काफ़ी टाइम से चल रहा है। अगर इसके थोड़ा सा ऊपर निकलता है तो आप तो फिर आपको आठ सौ बीस रुपये से लेकर आठ सौ पचास रुपये का रेंज देखने को मिल जाएगा। तो मेरे ख्याल से इस कंपनी को अगर करंट लेवल पे आप बाई करना चाहते हैं तो आप सात सौ रुपये के आसपास बाई करके चल सकते हैं इस कंपनी को, क्योंकि यह कंपनी जितना नीचे आप बाई करेंगे प्रॉफिट उतना ही ज़्यादा आपको बढ़ते हुए नजर आ जाएगा लॉन्ग टर्म में। तो मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म के लिए बाई किया जा सकता है इस कंपनी को। जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए बाई करना चाहते हैं वो लोग चाहे तो सात सौ रुपये के आसपास बाई कर सकते हैं जब यह कंपनी अपने रजिस्टेंस के पास जाएगा, यानी आठ सौ रुपये के पास जाएगा तो फिर आप चाहें तो सेल करके अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.